मरीज के शरीर से निकाली गई दुनिया की सबसे बड़ी किड्मी दो नवजातों से भी ज्यादा है वजन नई दिल्ली दिल्ली के एक अस्पताल में चिकित्सकों ने ओपरेशन कर 56 वर्षिय एक व्यक्ति के शरीर से 7.4 किलो की किड्मी निकाल दी है दावा किया जा रहा है कि यह दुनिया की सबसे बड़ी किड्मी है अस्पताल के अधिकारियों ने सोमवार को इस समबंध में जानकारी दी है सर गंगा राम अस्पताल में यूरोलोजी कंसल्टेंट डॉक्टर सचिन कतुरिया ने बताया कि किड्मी इतनी बड़ी थी कि उसने मरीज के पेट को लगभग पूरा ही घेर रखा था किड्मी को दो घंटे की सरचरी के बाद निकाला गया उन्होंने कहा इसे इस तरह समझे किड्मी का वजन दो नवजात बच्चों के कुल वजन से भी अधिक था सामान्य किड्मी का वजन लगभग 120-150 ग्राम होता है जिस किड्मी को निकाला गया उसका आकार 32-21.8 सेमी था अधिकारियों का कहना है कि यह दुनिया भर में यह पहला मामला है जिसमें एकनी बड़ी किड्मी निकाली गई है डॉक्टर कतुरिया ने कहा, आप्रेशन से पहले हमें यह तो पता था कि किड्मी बड़ी है यह अब तक दुनिया की सबसे बड़ी किड्नी मानी जाती थी। इसे चिकित्सकों ने 2017 में निकाला था उस किड्नी में गठाने थी। सर गंगा राम अस्पताल के चिकित्सक इस सर्चरी के आधार पर गिनीज वर्ड रेकॉर्ड में आवेदन करने की योजना बना रहे हैं। जिस मरीज की किड्नी निकाली गई है वह दिल्ली का रहवासी है और आटोसोमल डॉमिनन्ट पॉलिसिस्टिक किड्नी रोग नाम के जैनेटिक विकार से पीरित था।